आप सभी ने देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट बर्ड्स की जो beak होती है वो डिफरेंट डिफरेंट शेप और साइज़ की होती है। वो ऐसा इसलिए होती है क्योंकि जो उनकी फीडिंग हैबिट होती है वो अलग अलग होती है। कुछ बर्ड्स सीड खाते हैं, कुछ बर्ड इंसेक्ट खाते हैं, कुछ बड़े ऑर्गेनिजम्स को, डेड ऑर्गेनिजम्स को खाते हैं, कुछ वाटर और मड में से छोटे छोटे कीड़े मकोड़े निकाल के खाते हैं, कुछ फ़िश ईटिंग हैबिट होती है किसी की, तो उसके अकॉर्डिंग उनकी जो beak होती है उसमें मॉडिफिकेशन हो गई है। और जो मॉडिफिकेशन है ये सिर्फ एक दिन की फीडिंग हैबिट से नहीं हुई है, मॉडिफिकेशन के लिए लाखों साल लग जाते हैं। तो इसलिए सभी बर्ड्स की जो beak होती है वो डिफरेंट डिफरेंट शेप और साइज़ की होती है।